Hello everyone, welcome to Quant Study. मैं आपके JKSSB class four के जीए का पार्ट कवर करवा रही हूँ जो आपका 40 मार्क्स का आता है। अगर आप देखें तो अभी तक हम लोगों ने अभी तक हम लोगों ने इंडियन ज्योग्राफी कवर करवा दिया है। कैपिटल स्टेट में आपको साइड बाय साइड करवा रही हूँ। ज्योग्राफी ऑफ जे एंड के आपका कवर हो गया है, history of J and K cover हो गया है, स्पोर्ट्स ऑलमोस्ट कवर्ड है आपको और INDIAN HISTORY आपका चल रहा है। तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट आपका 60% सिलेबस जो है वो ख़त्म हो चुका है। ओके, अगर आपको ये सारा सिलेबस देखना है तो आपको क्या करना है, हमारी प्लेलिस्ट में जाना है, चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट में जाना है और वहाँ पर आपको, अ, JKSSB class 4 की जीए की प्लेलिस्ट मिल जाएगी जहाँ पर आपको सारी लेक्चर्स अवेलेबल हो जाएंगे। अगर इसके अलावा भी आपको मैथ्स या रीजनिंग पढ़नी होगी तो उसके भी प्लेलिस्ट हमारे अवेलेबल हैं। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो आप प्लीज़ जाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे जो सोशल मीडिया हैंडल्स हैं जिनका डिस्क्रिप्शन, अ, जिनका जो लिंक है वो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उन्हें भी जाकर आप, अ, ज्वाइन कर लीजिए ताकि जो चैनल की अपडेट्स हैं वो आपको मिलती रहें। इसके अलावा हम TELEGRAM पे हमारे, अ, डेली क्विजेज़ होते हैं, अ, शाम के 7 बजे, वो भी आप दे सकते हैं ताकि आपकी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन आपको पता चलती रहे और जो भी आपको क्वेश्चंस नहीं आते हैं वो भी आप, अ, वहाँ पर जाकर दे सकते हैं। तो आज का हमारा लेक्चर देख लेते हैं। आज हमारा ANCIENT HISTORY का लास्ट लेक्चर है। अगर मैं बात करूँ तो लास्ट लेक्चर में मैं आपको ऋग्वैदिक पीरियड, लेटर वैदिक पीरियड और इनसे रिलेटेड जो रिलीजन्स उस time पर इमर्ज हुए जो कि बुद्धिज़्म और जैनिज़्म थे, उसके बारे में बता चुकी हूँ। तो आज हम लोग देखते हैं, मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि 16 महाजनपदास, अ, बन गए थे by the time, uh, later Vedic period आया था, क्योंकि तब तक, अ, जो किंगशिप था वो बहुत ही प्र-, अ, जो था प्रेवलेंट हो गया था, किंग्स बनना शुरू हो गए हुए थे, इक्वालिटी आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो रही थी लोगों के बीच में। तो 16 मेजर किंगडम्स बनकर आए थे। ओके, तो वहाँ से हमारा शुरू हुआ हमारी डायनेस्टीज बनना। ठीक है, अगर मैं आपसे बात करूँ तो हमारी जो मेजर डायनेस्टीज हैं, it starts with Haryankas, then Shishunagas, then Nandas, then comes the Mauryas. अगर मैं यहाँ पे लिखूँ फोर्थ हमारी बन जाती है मौर्य। ये हमारी मेजर हैं, इसके बीच बीच में भी आपको और भी मैं बताती रहूँगी, बट ये जो कुछ मेजर हैं मैं उनकी बात कर रही हूँ। फिर उसके बाद फिफ्थ अगर आ जाए तो फिफ्थ आपकी आ गई गुप्ता डायनेस्टी।
ठीक है। और आपकी जो एंड इम्पॉर्टेंट डायनेस्टी है जो ANCIENT इंडिया की, दैट इज वर्धन डायनेस्टी या फिर, अ, पुष-, प-, पुष्यभूति डायनेस्टी। ये आ गया आपका वर्धन डायनेस्टी, ठीक है। तो, अ, स्टार्ट करते हैं हमारी, अ, जो जब मौर्यज नहीं आए थे, जो कि हमारे बहुत इंपॉर्टेंट रूलर्स हैं, जब तक वो नहीं आए थे तब तक तीन मेजर डायनेस्टीज हमारी थी, ठीक है। तो इससे स्टार्ट करते हैं। अ, जो हर्यंकास हैं, हर्यंकास जो हैं ये इस time पर, अ, जो हमारे जो फेमस रूलर थे, that starts, Haryanka dynasty starts with Bimbisara, okay. Bimbisara, अ, जो थे हमारे वो फाउंडर माने जाते हैं हर्यंका डायनेस्टी के। और अगर मैं आपको बताऊं तो बुद्धा, जो कि आपने लास्ट लेक्चर में पता पढ़ा जो बुद्धिज़्म के बारे में, बुद्धा के जो, जो भी, अ, काम थे वो mainly Bimbisara was the contemporary of Buddha, ठीक है। तो उसके बाद क्या हुआ, अ, कि उस time पर इसकी जो कैपिटल थी इट वाज राजगृह, ठीक है, जो लेटर ऑन शिफ्ट हो गई थी पाटलिपुत्र में। तो, अ, अब अजातशत्रु जो थे, he was the son of Bimbisara, he killed his father to gain the throne. और उसके बाद उन्होंने वहाँ पर मगध में, अ, एग्रेसिव रूल शुरू कर दिया, ठीक है। देन केम दी, अ, उदयन। उदयन जो थे वो अजातशत्रु के बेटे थे। और इनका जो मेजर मैं आपको बताऊं, अ, जो भी अचीवमेंट है दैट इज़ कि इन्होंने पाटलिपुत्र कैपिटल बना दी थी after changing it from Rajgriha, ठीक है। Then came the Shishunaga dynasty, ठीक है। शिशुनागा डायनेस्टी तो मतलब शिशुनागा ने क्या किया, नागदशक, यहाँ पर एक और रूलर होते थे नागदशक, शिशुनागा ने नागदशक को मारकर शिशुनागा डायनेस्टी की इस्टेब्लिशमेंट कर दी, ठीक है। यहाँ पर दो मेजर रूलर्स हैं, शिशुनागा और कालाशोका। अगर आपको पता हो बुद्धिस्ट सेकंड काउंसिल जो है, सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल जो है वो कालाशोका के, अ, रेन में हुई है, ठीक है। और फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल जो है वो हर्यंका डायनेस्टी के रेन में हुई है, ठीक है। तो, अ, जो कालाशोका थे उनके रेन में तो हुई, और इस डायनेस्टी की जो सबसे बड़ी बात है दैट इज इन्होंने जो वहाँ पे एक मेन, अ, अवंती, जो वहाँ पे एक मेन महाजनपदा था या फिर जो मेन, अ, इनका राइवल था उसकी डिस्ट्रक्शन कर दी, ठीक है। तो शिशुनागा डायनेस्टी में ही अवंती की डिस्ट्रक्शन हुई थी। देन केम, अब क्या हुआ कि कालाशोका को महापद्मनंद ने मार दिया, ठीक है, और नंदा डायनेस्टी शुरू हो गई। अब नंदा डायनेस्टी में क्या हुआ कि, अ, Nanda dynasty, Mahapadma Nanda was the founder of Nanda dynasty, ठीक है। और धनानंद, और ये ही इनके बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रूलर भी माने जाते हैं नंदा डायनेस्टी के, महापद्मनंदा को ही माना जाता है, ठीक है। इनके time पे जब धनानंद, अ, ने कार्यभार संभाला तो क्या हुआ कि उस time पर अलेक्जेंडर जो कि एक फॉरेनर, आपको पता होगा अलेक्जेंडर के बारे में आपने बहुत स्टोरियाँ सुनी होंगी, तो अलेक्जेंडर जो थे वो धनानंद के time पर इन्होंने इन्वेड किया था, ठीक है। अब अलेक्जेंडर की इन, इन, इन्वेजन हो गई इंडिया में। अब क्या Alexander was the first foreigner to invade India? No, इससे पहले भी एक बार ईरानियन इन्वेजन हुई थी, ठीक है, ईरानियन इन्वेजन हुई थी और किसने की थी? डेरियस वन ने, ठीक है, किसने की थी? डेरियस वन ने। So Darius one was the first foreigner जो इंडिया में इन्वेड करने की कोशिश की थी उन्होंने, और इन्होंने कुछ नहीं किया था, पंजाब के कुछ एरिया में जाकर इन्होंने टैक्सेशन लिया था वहाँ से, और यही बताने के लिए कि मैं इंडिया में जाकर रूल करके आया हूँ। ओके, देन केम अलेक्जेंडर जो कि फिलिप के बेटे थे मैकेडोनिया के, और उनका एम था पूरे भारत को जीतना। इन्होंने इन अलेक्जेंडर जो थे इनसे सारे राजा हार गए सिवाय जो पोरस थे, बाकियों ने तो सीधे ही इनको सरेंडर कर दिया, बट जो पोरस थे उन्होंने इनके साथ बैटल लड़ी, what which is called battle of Hydaspes, ठीक है, झेलम के बैंक्स पे। और अलेक्जेंडर इतने इम्प्रेस हुए इनके जो ब्रेवरी को देखकर कि उन्होंने इनको अपना राज्य वापस दे दिया था, ठीक है। अब अलेक्जेंडर इंडिया में रहे फॉर 19 मंथ्स और उसके बाद उनकी डेथ होगी बेबीलोन में, ठीक है। अब देखिए, अब आ गया मौर्यन डायनेस्टी, ठीक है। अब मौर्यन डायनेस्टी में भी द फर्स्ट रूलर जिन्होंने मौर्यन डायनेस्टी को चलाया था दैट वाज चंद्रगुप्त मौर्य, और इन्होंने किसको हटाया था? धनानंद को। अभी हमने पढ़ा कि धनानंद जो था वो नंदा डायनेस्टी के थे। अब धनानंद से सब लोग परेशान थे और धनानंद के ही महल में इनकी जो ममा थे, जो माँ थी इनकी मूरा, वो काम करती थी, she was a शूद्रा। तो चंद्रगुप्त मौर्य जो थे चाणक्य की हेल्प से इन्होंने धनानंद को हराकर मौर्यन डायनेस्टी की एस्टैब्लिशमेंट की, ठीक है। अब देखो कि चंद्रगुप्त मौर्य को सेंड्रोकॉटस भी बोला जाता है, ग्रीक स्कॉलर्स जो इनको हैं वो सैंड्रोकॉटस भी बोलते हैं, ठीक है। इन्होंने सेल्यूकस को भी हराया था। सेल्यूकस ने कोशिश की थी अलेक्जेंडर के बाद आने, मतलब इनको जीतने की, बट चंद्रगुप्त मौर्य ने इन्हें हरा दिया था। बाद में मेगस्थनीस आए थे जो कि इंडिका बुक के ऑथर हैं, वो चंद्रगुप्त के कोर्ट में आए थे, ठीक है। और अब एक बुक है विच इज़ कॉल्ड मुद्रकशा, जिसे विशाखा दत्ता ने लिखा हुआ है, जो बताते हैं कि चाणक्य किस तरह से चाणक्य ने चंद्रगुप्त की चंद्रगुप्त को ट्रेन किया और किस तरह से धनानंद की जो नंदा डायनेस्टी है उसे ख़त्म किया। ओके तो चंद्रगुप्त ने major six wings armed forces रखी हुई थी और बाद में उन्होंने जैनिज़्म अडॉप्ट कर लिया। आप याद रखना कि चंद्रगुप्त मौर्य थे, उन्होंने जैनिज़्म अडॉप्ट किया था और अशोका जो थे उन्होंने बुद्धिज़्म अडॉप्ट किया था, ठीक है। फिर उसके बाद आए बिंदुसारा। बिंदुसारा को बोला जाता है अमृत घटा, ठीक है। और और क्या है कि इनके दो बेटे थे, सुमन और अशोका। अशोका को इन्होंने उज्जैन दे दिया और सुमन को इन्होंने तक्षशिला दे दिया था। देन केम अशोका, जो कि जिन्हें देवनाम प्रिया भी बोला जाता है और प्रियदासी भी बोला जाता है, ठीक है। These are two major names of Ashoka, ठीक है। और इन्होंने कलिंगा वॉर जब की, जो कि उड़ीसा में है आज आज के time पे, कलिंगा वॉर जब की तो ही लेटर ऑन इनको वहाँ के मैसेकर से पहले ये एग्रेसिव रूलर थे। अशोका स्टार्टिंग से ही बहुत ही जो काइंड रूलर नहीं थे, ही वॉज अ एग्रेसिव रूलर। इनका एक ही एम होता था कि ज़्यादा से ज़्यादा जो जो किंगडम्स हैं उनको अपने अंडर किया जाए। But after Kalinga war he it changed him and he adopted Buddhism. और उसके बाद ही क्योंकि इन्होंने जो किंगशिप था उसमें इंटरेस्ट लेना कम कर दिया, तो ब्राह्मण्स जो थे वो अगेंस्ट हो गए, क्योंकि सबसे ज़्यादा अगर कोई किंग जो है वो पीसफुल होने लगता है तो सबसे ज़्यादा नुकसान उस time पर किसको होता था, ब्राह्मण्स को। तो ब्राह्मण्स अगेंस्ट हो गए इनके और आहिस्ता आहिस्ता मौर्यंस जो थे वो उनका भी डायनेस्टी ख़त्म हो गई, ठीक है। तो अशोका जो थे इन्होंने लॉन्गेस्ट रूल करा है मौर्यन डायनेस्टी में, ठीक है। और आपको एक जो इम्पोर्टेंट नाम याद रखना है दैट इज़ जेम्स प्रिंसेप, जिन्होंने अशोकन इंस्क्रिप्शंस जो भी थी उनको जेम्स प्रिंसेप ने डिसाइफर किया था, ठीक है। अब मौर्यन अशोका के बाद जो मौर्यन डायनेस्टी थी वो ऑलमोस्ट ख़त्म ही हो गई थी और लास्ट मौर्यन रूलर जो थे वो थे बृहद्रथा, ठीक है, बृहद्रथा थे जिस जिनको बाद में सुंगा, पुष्यमित्र सुंगा ने मार दिया था। पुष्यमित्र सुंगा कौन थे? उन्हीं के कमांडर इन चीफ थे जिनको उन्होंने बाद में मार दिया था और उन्होंने अपनी डायनेस्टी सुंगा डायनेस्टी शुरू की। अब देखना होता क्या है कि जब भी कोई भी आ, क्या करता है कि अपनी आ, जो किसी राजा का बेटा अगर राजा बनता है तो वो सेम डायनेस्टी चलती रहती है। जैसे ही कोई और उस डायनेस्टी पे अटैक करता है तो बाय दैट time क्या होता है, वो डायनेस्टी का नाम चेंज हो जाता है, ठीक है।
अब देखते हैं इन्वेडर्स, मैंने आपको बताया कि अलग अलग टाइप की, अब जैसे मौर्यंस जो थे ना, मौर्यंस बहुत ही हमारे जो पावरफुल रूलर्स थे। उसके बाद क्या हुआ, जैसे अब पावरफुल रूलर्स रहे नहीं तो छोटी छोटी डायनेस्टीज आना शुरू होगी। जैसे सुंगा डायनेस्टी आई, अभी हमने पढ़ा कि पुष्यमित्र सुंगा ने बृहधर्त बृहद्रथा को मारकर अपनी सुंगा डायनेस्टी बना ली, ठीक है। वैसे ही कण्व डायनेस्टी बन गई, वैसे ही सातवाहना डायनेस्टी बनी, फिर इंडो ग्रीक्स आ गए, पार्थियंस आ गए, साकाज आ गए, कुषान्स आ गए, ये सब इन्वेजन होना शुरू हो गई थी मगध में। मेजरली मगध से ही स्टार्ट हुआ था ये सारा कुछ, ठीक है। फिर सुंगा डायनेस्टी देखते हैं। अब सुंगा डायनेस्टी मैंने आपको बता दिया कि पुष्यमित्र सुंगा ने फाउंडर हैं इसके, और ये एक ब्राह्मण डायनेस्टी है, ठीक है। दूसरी चीज़ कि इसी time पर पतंजलि की योगा सूत्रा जो है थी वो कंपोज की गई थी, ठीक है। और एक और इम्पॉर्टेंट जो मॉन्यूमेंट है इस time का सुंगा डायनेस्टी का, दैट इज़ भरहुट स्तूपा, ठीक है। और देवभूति जो थे इसके लास्ट रूलर थे। अब देवभूति को क्या किया, वासुदेव ने मार दिया और बना ली अपनी कण्वा डायनेस्टी, ठीक है। अब कण्वा डायनेस्टी बना ली और बट क्या था कि कण्वा डायनेस्टी ज़्यादा देर तक चली नहीं, क्योंकि जो इसके रूलर्स थे वो बहुत वीक थे। और सून क्या हुआ कि इनको बाद में रिप्लेस कर लिया सातवाहनास ने, ठीक है। तो सातवाहनास जो थे वो फाइनली कानवा के बाद आए, ठीक है। इनकी कैपिटल थी प्रतिष्ठान, ठीक है। और इनके जो मेजर रूलर थे he is called Satakarni. Satakarni one बोल लो, गयतमी गयतमीपुता सतकर्णी बोल लो, ठीक है। ये इनके सातवाहना के मेजर रूलर थे। अब सातवाहनास में एक और चीज़ जो आपको याद रखनी है दैट इज़ कि इस time पर जो लैंग्वेज थी वो यूज़ की जाती थी प्राकृत, ठीक है, प्राकृत यूज़ की जाती थी। और यहाँ पर सातवाहनास ने ही जो थे सबसे पहले कॉइन्स इशू किए थे जो कि लेड के थे, ठीक है। इन्होंने लेड, इन्होंने क्या किया था, अपने लेड कॉइन्स शुरू किए थे। लेड कॉइन्स किसने शुरू किए थे, सातवाहनास ने, ठीक है। अब देखते हैं इंडो ग्रीक्स का। इंडो ग्रीक्स में अब कौन आया था सबसे पहले, मिनांडर जो थे वो फेमस किंग थे, जो जिनको मिलिंदा भी बोला जाता है, ठीक है। बाद में नागसेना ने इन्हें बुद्धिज्म में कन्वर्ट करवा दिया in the as per a book जिसका नाम है मिलिंदन मिलिंदा फनो, ठीक है, मिलिंदा पानो, जो कि पाली टेक्स्ट में लिखी हुई है, जिसमें बताया हुआ है कि नागसेना और मिलिंदा के बीच में क्या ऐसी डायलॉग्स हुए हैं जिसकी वजह से वो बुद्धिज़्म में कन्वर्ट हो गए, ठीक है। अब इंडो ग्रीक्स जो थे उन्होंने ही सबसे पहले गोल्ड कॉइन्स इशू किए थे इंडिया में। इससे पहले तक क्या चल रहे थे, लेड के कॉइन्स जो कि सातवाहना में हमने देखे, ठीक है। और लास्ट रूलर जो थे इंडो ग्रीक के वो थे हिस्टेरियस। फिर हमारे आए शाकास। शाकास जो थे इन्हें या तो सिंथियंस भी इन्होंने क्या रिप्लेस किया, इंडो ग्रीक्स को रिप्लेस किया, ठीक है। उसके बाद इनके जो मेजर रूलर थे ही वॉज रुद्रदमन वन। इन्होंने क्या किया, इन्होंने सुदर्शन लेक को रिपेयर किया जो कि काठेवार में थी, ठीक है। और इन्होंने सातवाहनास को दो बार हराया। विक्रमादित्य, अभी मैं आगे आपको बताऊंगी कि विक्रमादित्य किस रूलर का नाम है। विक्रमादित्य जो कि उज्जैन के किंग थे, उन्होंने शाकास, सिर्फ वही शाकास को हरा पाए, इसके अलावा शाकास को कोई नहीं हरा पाया था। इसलिए ये इंपॉर्टेंट बन जाता है कि शाकास को एक ही बार हराया गया था और किसने हराया था, विक्रमादित्य को, विक्रमादित्य ने हराया था, ठीक है। और उसके बाद उन्होंने क्या शुरू कर दिया, अपना विक्रम संवत शुरू कर दिया था। अब इसके अलावा शाकास के अलावा एक और थे पार्थियंस जो आए थे ईरान से, ठीक है। पार्थियंस जो थे उन्होंने शाकास को रिप्लेस किया था नॉर्थ वेस्ट इंडिया में, वो ईरान से आए थे और उनका मेजर रोल क्या था इंडिया में आने का, वो क्रिश्चियनिटी को प्रोपोगेट करने के लिए इंडिया में आए थे। ओके, सो उसके बाद आए Kushans. Kushans are very famous from our ancient India point of view, ठीक है। तो कुषान्स जो थे वो इंडिया में आए थे, वो भी थे इन्वेडर्स ही थे, सेंट्रल एशिया से आए थे। और मेजर कुषान्स रूल में अगर कुछ आपको याद रखना है, that is the famous silk route जो कुषान्स ने शुरू किया था, which was connecting China to Iran and West Asia, ठीक है। अब कुषान्स के अगर आप फाउंडर की बात करें तो ही इज़ कुजला केडफीसिस, ठीक है। और कुषाण का जो सबसे इम्पोर्टेंट रूलर है ही इज़ कनिष्का। कनिष्का जो थे वो किशान कुषाण के बहुत ही ग्रेट रूलर थे और इन्होंने क्या शुरू किया था, साका एरा, ठीक है। और आपको याद रहना चाहिए कि इसी time पर आपको याद होगा कि वासुमित्रा के time पर ही क्या हुआ था, फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी, राइट, है ना। फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल किसके time पर हुई थी, वासुमित्रा के time पर हुई थी, ठीक है। तो ये हो गया। फिर उसके बाद इनके कोर्ट में मेजर जो स्कॉलर्स थे वो कौन कौन थे, परसव, वासुमित्र, अश्वघोष, नागार्जुना, चा, चाणक्य और मथुरा, ठीक है। ये आपको मेजरली कुछ कनिष्क को याद रखना है। और एक और अगर मैं आपको फैक्ट बताऊं कनिष्क से रिलेटेड, तो कनिष्क को सेकंड अशोका भी बोला जाता था, ठीक है। कनिष्क को सेकंड अशोका भी बोला जाता था, ओके। तो ये हो गए कुषाण की बात। अब इसके बाद चलते हैं संगम एज पे। अब क्या हुआ कि एक time था बीच में, time पीरियड था जो कि मौर्यस के बाद और गुप्ता से पहले था। बीच में कुछ time पीरियड था जहाँ पे छोटी छोटी डायनेस्टीज बन रही थी, ठीक है। उसी time पर साउथ में भी तीन मेजर डायनेस्टीज बनी थी, जो थी पा, पांड्याज, चोलास और चेरास, ठीक है। इस time को संगम एज बोला जाता है, जब साउथ की जो ये तीन ग्रेट डायनेस्टीज थी वो बन रही थी और यहीं से आपके जो मेजर तमिल लिटरेचर है वो निकल कर आए हैं, ठीक है। तीन संगम्स जो हुए थे, वन वाज एट मदुरई जो कि अगस्त्य ने चेयर किया था, वन वाज एट कपटपुरम जो कि टोलकपियर ने uh, करा था, और तीसरा भी था मदुरई में जो कि नकीरार ने किया था। एक जो इम्पोर्टेंट आपको बात याद रखनी है संगम एज की, वो है कुरल। कुरल जिसे लिखा था तिरुवल्लुर वल्लुवर ने, वो हमारी फिफ्थ वेदा मानी जाती है। हमारी चार वेदास ऑलरेडी हैं, कौन कौन सी? ऋग, यजुर, है ना, यजुर, अथर्व, ठीक है, और सोमवेद, ठीक है। ये हमारी चार वेदास मानी जाती हैं और फिफ्थ वेदा हमारी कौन सी है? कुरल, ठीक है, जिसे बाइबल ऑफ तमिल लैंड भी बोला जाता है। Then came the Gupta period. Gupta period में क्या हुआ आप कि गुप्ता पीरियड भी हमारे, मैंने आपको जो इम्पोर्टेंट डायनेस्टीज बनाई बताई थी उसमें Gupta period was also a very famous dynasty, ठीक है। तो गुप्ता पीरियड में भी हमारे जो जो हमारे यहाँ के माने जाते हैं, these are one second, Gupta period में जो हमारा मेजर फर्स्ट रूलर है he is Chandragupta one, but is he the founder of Gupta period? No. Founder कौन थे? फाउंडर कौन थे? Shri Gupta. Shri Gupta is the founder of Gupta period, ठीक है। अब इसके बाद चंद्रगुप्त जो थे वो फर्स्ट ग्रेट रूलर थे गुप्ता डायनेस्टी के। इन्होंने क्या किया था? इन्होंने महा महाराजा धीराजा का टाइटल भी एक्वायर किया था, ठीक है। अब सबसे पहले आ, ये हो गया महाराजा धीराजा, फिर आया समुद्रगुप्ता, यहाँ पे एम होना चाहिए था, सॉरी, समुद्रगुप्ता, ठीक है। समुद्रगुप्ता को नेपोलियन ऑफ इंडिया भी बोला जाता था और इन्होंने भी दो टाइटल्स अटेन किए, विक्रमा और कविराज, ठीक है। ये हो गए का समुद्रगुप्ता की हमारी बात। फिर उसके बाद आए हमारे चंद्रगुप्त टू। चंद्रगुप्त टू जो थे इन्होंने अपने कोर्ट में नवरत्न रखे, जिसमें से कालिदास और अमर सिम्हा जो हैं वो मेजरली आपको याद रखने हैं, ठीक है। और जो एक ट्रैवलर थे जिनका नाम था फाहीन, ठीक है, वो इनके रेन में ही आए थे आ, इंडिया में, और इन्होंने भी गेन, इन्होंने ही गेन किया था विक्रमादित्य का टाइटल आफ्टर डिफीटिंग शाकास। मैंने आपको अभी पहले बताया था कि विक्रमादित्य जो कि किंग थे उज्जैन के, उन्होंने शाकास, उन्होंने ही शाकास को हराया था, तो इसीलिए बाद में इनका टाइटल इनको क्या मिल गया था, विक्रमादित्य, ठीक है। उसके बाद हमारी अगर हम बात करें कुमार गुप्ता की, तो कुमार गुप्ता जो हमारे थे, he gained the title of Mahendra Aditya, ठीक है। इनको महेंद्र आदित्य भी बोला जाता था, एक सेकेंड, इनको महेंद्र आदित्य भी बोला जाता था, और इन्होंने ही नालंदा यूनिवर्सिटी को फाउंड किया था, ठीक है। नालंदा यूनिवर्सिटी भी इन्होंने ही फाउंड की थी। उसके बाद स्कंदगुप्त जो हैं, स्कंदगुप्त ने क्या किया था, I am sorry, Skandagupta जो है उन्होंने क्या किया था, इन्होंने सुदर्शन लेक को रिस्टोर किया था। सुदर्शन लेक को रिस्टोर किसने किया था, स्कंदगुप्त ने, ठीक है। और इनके time पे ही फिर गुप्ता एम्पायर में वापस से इन्वेजन होना शुरू होगी। एक हुना डायनेस्टी करके थी, हुनास, उन्होंने इन्हें यहाँ पर आकर अटैक किया था, ठीक है। उसके बाद जो मेजर डायनेस्टी आती है दैट इज वर्धन डायनेस्टी और, और पुष्यभूति डायनेस्टी, ठीक है, जिनके ग्रेटेस्ट रूलर जो माने जाते हैं वो हैं हर्षवर्धन। ओके, हर्षवर्धन ये ग्रेटेस्ट रूलर माने जाते हैं, और इन्होंने अपनी डायनेस्टी की कैपिटल कन्नौज में शिफ्ट कर दी थी फ्रॉम थानेश्वर। इनके time पे अब आपने देखा पहले चंद्रगुप्त टू के time पे फाहीन आए थे, इनके time पे ह्यूइंग सांग आए थे, ठीक है। तो ये ट्रैवलर्स आपको याद होने चाहिए। उसके बाद इन्होंने नालंदा में ही एक लार्ज मोनेस्ट्री एस्टैब्लिश की थी, और Bana Bhatta, he is a very famous poet in Harshvardhan's court. तो इन्होंने क्या किया था, इन्होंने हर्षवर्धन के साथ मिलकर प्लेज लिखे थे तीन, कौन कौन से, प्रियदर्शिका, रत्नवाली और नागानंदा। ये प्लेज जो थे ये हर्षवर्धन ने भी इनके साथ लिखे थे। और दो बुक्स जो बना भट्टा ने लिखी थी वो थी कादम्बरी, ठीक है, और दूसरी कौन सी लिखी थी, हर्षचरिता।
ठीक है, ये दो बुक्स जो थी ये बाणाभट्टा ने हर्षवर्धन के time पर लिखी थी। फिर आ जाते हैं चालुक्याज हमारे, इनके जो फेमस पुलकेशिन वन जो थे, he was the founder of Chalukyan dynasty, ठीक है। बट जो फेमस रूलर बन के आए वो थे पुलकेशिन टू। पुलकेशिन टू जो थे वो कंटेम्प्रेरी थे हर्षवर्धन के और इन्होंने हर्षवर्धन को हराया था नर्मदा के रिवर पर, ठीक है। उसके बाद आए हमारे राष्ट्रकूटास। राष्ट्रकूटास जो थे वो दंती दुर्ग ने फाउंड किया था राष्ट्रकूटा डायनेस्टी को। यहाँ पर जो कृष्ण वन थे इन्होंने फेमस कैलाश टेम्पल बनवाया था एलोरा में, ठीक है। अमोघ वर्षा जो थे उन्होंने फर्स्ट कन्नड़ पोइट्री अपनी लिखी थी रविराज मार्ग इसी पीरियड में। और राष्ट्रकूटास जो थे इन्होंने ही एलिफेंटा केव्स भी बनवाई हैं which are dedicated to Shiva, okay. अब अगर आप एलोरा की बात करें ना, एलोरा केव्स की, अगर अजंता केव्स की बात करें तो अजंता केव्स जो हैं आपकी, एक सेकेंड, अजंता केव्स जो है ना आपकी, इट शोज मेजरली बुद्धिज्म, ठीक है। और अगर आप एलोरा केव्स की बात करें तो एलोरा केव्स में हिंदुइज्म, बुद्धिज्म और जैनिज्म तीनों इक्वली शो होते हैं, जिसमें हिंदुइज्म जो है वो सबसे ज़्यादा शो होता है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। उसके बाद आ जाते हैं आपके पल्लवास डायनेस्टी, जिसे फाउंड किया था सिम सिंह विष्णु ने, ठीक है। नर नरसिंहवन नरसिम्हा वर्मन जो थे वो इस डायनेस्टी के ग्रेटेस्ट किंग थे। उन्होंने महाबलीपुरम को फाउंड किया था, ठीक है, जिसे ममलापुरम भी उस time पर बोला जाता था। और रॉक कट रथ और पगोड़ा इन्होंने ही वहाँ पर बिल्ड किए थे। कांची उस time पर कैपिटल थी पल्लवा डायनेस्टी की, और कैलाशनाथ टेम्पल जो था कांची में वो नर नरसिम्हन नर नरसिम्हवरन वर्मन टू ने बनाया था, ठीक है। With this I complete your ancient India का पार्ट पूरा का पूरा। ये फोर क्वेश्चंस हैं, इनका आप आंसर ज़रूर कीजिएगा कमेंट बॉक्स में। अगर आपको कुछ नहीं समझ आया तो भी आई हाईली रिकमेंड कि आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट्स में आकर। और uh, शाम को सात बजे इसी टॉपिक पर आपकी क्विज़ भी होगी, तो मेक श्योर आप TELEGRAM चैनल पर हमारे आइए और क्विज़ अटेम्प्ट करिए और देखिए कि आपको कितना समझ में आया है इसमें से, ठीक है। And on Monday I will come I will come up with the MCQs of ancient India, almost fifty MCQs, so do not miss that part. आपको ज़रूर वो देखना है, क्योंकि उसी में मैं आपको जो चीज़ें लेक्चर में भी मिस हो जाती है ना कभी-कभी, जो मुझे लगता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, फैक्ट्स हैं जो आपको पता होना चाहिए, आई मेक श्योर कि या तो मैं वो आपको लास्ट में जो क्वेश्चंस देती हूँ उसमें बता दूँ, या फिर आपको जब एम कराती हूँ उसमें आपको रिवाइज करा दूँ। So please do come to attend that lecture on Monday, जहाँ पर आपको अराउंड 50 एम सी क्यूज़ मिलेंगे जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, और उनमें से मोस्टली एम सी क्यूज़ जो हैं वो मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से उठाए हुए हैं। तो it will be of great help to you. Thank you so much. Till then keep studying hard, और अ, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक भी कर दीजिएगा। Thank you so much.